वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। अपने लिए तो सभी जीते हैं, अपने लिए तो सभी काम करते हैं और ख़ुद आगे भी बढ़ते हैं, लेकिन ऐसे कम हैं जो दूसरों के साथ काम करते हैं, जो दूसरों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, उनकी संपन्नता, उनके विकास के बारे में सोचते हैं। हमारी आज की Tejasvini ऐसी ही हैं जो कि ग्रामीण महिलाओं को सशक्त करने का काम कर रही हैं। वो महिलाएं जो शिल्पकार हैं, कारीगर हैं, हुनरमंद हैं, जो जानती हैं कि भारत का हैंडीक्राफ्ट क्या है, क्योंकि वो खुद उसे बनाती हैं। ऐसी तमाम महिलाओं को आगे बढ़ाने का जो काम कर रही हैं और हम कह सकते हैं कि सामाजिक उद्यम को एक ऐसे बिजनेस मॉडल के रूप में आज पेश कर रही हैं जो कि हमारे ग्रामीण भारत को एक नई ऊंचाई दे रहा है, एक नई बुलंदी दे रहा है, नई रोशनी दे रहा है। आज की हमारी Tejasvini ऐसी ही हैं जिनका नाम है Sumita Ghosh.
खुद को तो कोई भी समर्थ कर सकता है, लेकिन 2000 अन्य लोगों को समर्थ करना वास्तव में एक बड़ा काम है, जिसे कर दिखाया Sumita Ghosh ने। 10 साल पहले 2006 में कारीगरों की कोऑपरेटिव के तौर पर शुरू की गई Rangsutra आज अपने आप में एक अनूठा बिजनेस मॉडल बन चुका है, जहां 2000 कारीगर, जिनमें ज्यादातर ग्रामीण महिलाएं हैं, वो इस कोऑपरेटिव की शेयर होल्डर्स बन चुकी हैं। मिशन के तौर पर शुरू किए गए इस सहकारी आंदोलन की सबसे बड़ी चुनौती प्रतिस्पर्धा के दौर में लाभ के साथ कारीगरों को उचित मजदूरी देना थी और सुमिता ने इसे बखूबी अंजाम दिया। आज Rangsutra टेक्सटाइल के क्षेत्र में अपने नए-नए डिजाइन और टेक्सचर को लेकर एक पहचान बना चुका है। कोलकाता में पली बढ़ी और मुंबई में पढ़ी सुमिता ने इकोनॉमिक्स में मास्टर्स और फिर अमेरिका से फुलब्राइट स्कॉलरशिप के तहत कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन पर शोध किया। उन्नीस सौ सत्तानवे में एक हादसे ने सुमिता के जीवन को झकझोर कर रख दिया, जब उनके पति संजय घोष की असम में उग्रवादियों द्वारा अपहरण कर हत्या कर दी गई। इस व्यक्तिगत त्रासदी के बावजूद सुमिता ने हार नहीं मानी और उतनी ही लगन के साथ इस काम को आगे बढ़ाया और आज इस मकाम तक पहुंची जहां देश के ही नहीं विदेशों के बड़े-बड़े ब्रांड्स भी Rangsutra के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। इस वर्ष राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति सम्मान से नवाजी गई एक बेहद सफल महिला उद्यमी Sumita Ghosh हैं हमारी आज की Tejasvini.
तो आइए मुलाकात करते हैं एक ऐसे ही सामाजिक उद्यम रंग सूत्र को खड़ा करने वाली, जो कि एक सफल बिजनेस मॉडल कहलाता है, Sumita Ghosh हमारे साथ हैं। बहुत बहुत स्वागत है सुमिता जी आपका। ये बताइए कि बहुत बार लोग सोचते हैं कि पढ़ लिख कर हम जो हैं किसी कॉर्पोरेट में काम करें, अच्छा मैनेजमेंट में पढ़ाई की है, अच्छी स्कॉलरशिप, अच्छा सब चल रहा है, हम क्यों जाएं गांव में, हम क्यों काम करें उनके लिए।
नमस्ते।
लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। ये विचार, ये सोच, ये मन कहाँ से आया?
एक्चुअली मैं फ्रैंकली बताऊँ तो मेरी कॉलेज जब मैं जब पढ़ रही थी एल्फिंस्टन कॉलेज बॉम्बे में, तब बॉम्बे कहला जाता था, आजकल मुंबई है।
जी। हाँ।
तो मेरे एक क्लासमेट थे संजय, तो उनके शुरू से ही इसी में रुचि थे ग्रामीण विकास में, और मैं इकोनॉमिक्स पढ़ रही थी और uh, मुझे लगा कि मुझे भी देखना चाहिए ये क्या होता है, कैसे होता है, क्योंकि शहर के अलावा मुझे ज़्यादा पता नहीं था गांव के बारे में।
जी। हम्म। आहा, आहा। हम्म। पता नहीं था। हाँ।
तो अ, ऐसे ही हमारे फिर सोच मिले, फिर हमारी शादी हुई और अ, मैं गई साथ में उनके साथ में बीकानेर के एक छोटा सा गांव लून करनसर करके गांव है, वहाँ गई अ, और काम शुरू हुआ वहाँ पे।
हम्म। अच्छा, हाँ। हाँ, हाँ। तो लून करसर में जब आप पहुंची, जैसे कि आप कह रही हैं कि आप तो मुंबई की रहने वाली एक लड़की थी जिसने गांव तो कभी देखा नहीं था, आ, क्या महसूस हुआ वहाँ और आ, कैसे, वो कहते हैं ना कि आप ठीक है आप आ तो गए, लेकिन फिर उसको साधना, उस काम को आगे बढ़ाना कोई आसान काम नहीं होता।
हम्म। हम्म। हम्म, नहीं,
तो उस वक्त कभी आपको लगा था कि मैं कहाँ आ गई, कहाँ फंस गई, या आपका दिल से दिल मिल चुके थे वहाँ से?
बहुत <laughs> नहीं नहीं, दिल से दिल तो मिल चुका था, बट शुरू में बहुत परेशानी हुई, बहुत परेशानी हुई।
हम्म।
एक तो मुझे हिंदी भी ठीक से नहीं आती तब, अभी भी अगर सुनोगे तो अ, क्योंकि मैं बंगाल की हूँ तो थोड़ा स्त्रीलिंग पुल्लिंग का ये प्रॉब्लम आ जाता है।
हाँ। <laughs> जी। जी, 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 जी। हम्म। जी।
और शुरू में जब मैं गई वहाँ पे तो मैंने देखा कि ये एक अलग देश ही है।
हाँ।
अ, महिलाएं घूंघट में थी, अभी भी है कुछ महिलाएं।
हम्म। हम्म।
वहाँ हम गांव में जाते तो वहाँ महिला कार्यकर्ता कर्मी ढूंढते तो वहाँ कोई पढ़ी लिखी महिला नहीं मिलती, तो हमें शहर से और भी महिलाएं लाना पड़ा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और रीति रिवाज तो एकदम अलग थे वहाँ के।
हम्म।
तो एक मजाक की कहानी है कि जब भी मैं जाती थी गांव में, पहले ही पूछते थे लोग कि आपका गांव कौन सा है, तो मैं कहती थी वो तो बॉम्बे है, ठीक है वो समझ लिया।
जी, हाँ। हम्म। हाँ।
फिर आपकी जात क्या है, तो मैं कहती थी महिला।
हाँ।
तो <laughs> तो फिर हंसी मजाक में फिर फिर थर्ड क्वेश्चन होता था कितने बच्चे हैं आपके।
हाँ। <laughs> How sweet. हम्म। हाँ, हाँ।
<laughs> तो शुरू शुरू में ये, लेकिन फिर धीरे धीरे मुझे पता चला बहुत जल्दी एक्चुअली कि हो सकता है उन इलाकों में बॉम्बे दिल्ली जैसे शहर जैसे सुविधाएं नहीं हैं, लेकिन लोगों में जो जो हार्ड वर्किंग है, जो अपने सीमित साधनों को कैसे उसको समेट के कुछ बना सके, कुछ कर सके, ये मुझे सीखने को मिला वहाँ पे।
हम्म। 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 अच्छा, तो फिर उसके बाद अ, मतलब राजस्थान आपकी कर्मभूमि बन गई और आप शायद नॉर्थ ईस्ट भी चली गई फिर।
हम्म। नॉर्थ ईस्ट गए हम, या राजस्थान में दस साल काम किया, फिर लगा कि वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं जो हमारे साथ जुड़े थे उनमें से काफ़ी लोग आगे आए, तो उनके हाथ में संस्था, उर्मुल संस्था है, अभी भी अच्छी तरह से चल रहा है।
हम्म। हम्म।
वो छोड़ के हमें लगा कि नॉर्थ ईस्ट जाएंगे। नॉर्थ ईस्ट में क्योंकि परेशानियाँ थी, अभी भी है कुछ, तो हम वहाँ जाके काम शुरू किया।
हम्म। हम्म।
हम छोटा सा टीम था हमारा वहाँ पे, छः जनों का, आ, कुछ हम मेरे जैसे हमारे जैसे बाहर के लोग तीन जन और कुछ वहाँ के स्थानीय लोग मिलके हमने शुरू किया काम।
हम्म।
और जैसे ही शुरू किया तो तीन महीने बाद वहाँ बहुत भयंकर फ्लड हो गया, वहाँ पे बाढ़ आई और माजुली द्वीप में जो आसाम में है, जोरहाट डिस्ट्रिक्ट में, तो हमने वहाँ काफ़ी वहाँ स्वास्थ्य सेवाएं देने की प्रयास की।
हम्म। हाँ जी। हम्म।
हमारे टीम में एक डॉक्टर भी था और इस तरह से हम वहाँ पे काम शुरू किया।
हम्म। तो क्या माजुली में जो हैंडीक्राफ्ट्स और इस तरह का था, उस उसको भी लेकर आप कुछ काम कर रही थी उस वक्त?
हाँ जी, हाँ जी।
हाँ।
अ, माजुली में तो किया। माजुली में वहाँ का एक मिशिंग ट्राइब है और लोकल भी जो असमिया महिलाएं हैं, सबके घर में, ग्रामीण इलाके में जाओगे तो सबके घर में खड्डी होते हैं, बांस के बने हुए खड्डी।
अच्छा। हाँ हाँ।
और वहाँ एक कहावत है कि जब तक लड़कियाँ ये चलाना नहीं सीखती है उसकी शादी नहीं होगी।
हम्म।
तो अ, सब लड़कियाँ महिलाएं अपने कपड़े बनाते हैं, कुछ खुद के लिए बनाते हैं, अपने सहेलियों के लिए, अपने घर के परिवार के लोगों के लिए, more for as expression of कि उनके क्रिएटिविटी कि नया कुछ बनाए।
हम्म।
और तो बहुत ही रिच स्किल्स है वहाँ पे अभी भी।
जी। तो सुमिता जी वहाँ अ, मतलब आपके साथ में ऐसी ज़िंदगी की घटना हुई जिसने शायद ज़िंदगी को बिल्कुल एक तरह से एक अ, तोड़ के रख दिया हम कह सकते हैं। आपके पति जो हैं वो उग्रवाद का शिकार हो गए, या उल्फा के उग्रवादी उन्होंने मार डाला। अ, क्या घटना थी और अ, किस तरह से आपकी ज़िंदगी में एक नया मोड़ वो ले आई?
तो जैसे मैंने बताया, हम हम वहाँ बहुत जल्दी काम में घुस गए एक तरह से, क्योंकि बाढ़ आए और हम वहाँ के लोगों के साथ घुल मिल के जो भी स्वास्थ्य सेवाएं, फिर उसके जब बाढ़ चले पानी निकल गए तो वहाँ पे और क्या आयवर्धन के काम हम शुरू कर सकते ताकि लोगों के हाथ में आमदनी आए, ये हमने प्रयास किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे बड़ा कि वहाँ का जो ज़मीन है वो धीरे-धीरे ब्रह्मपुत्र में जा रहा है, तो लोगों का जो जो खेती का ज़मीन है वो घट रहा है।
हम्म। हम्म।
तो हमने क्या किया कि वहाँ के एक विश्वविद्यालय है डिब्रूगढ़ में, और माजुली द्वीप के तीस हज़ार लोग श्रमदान देके उस द्वीप को बचाने के लिए हमने पहल किया।
अ, तो तब वहाँ के जो उग्रवादी है उनको ये लगा कि अगर इस तरह से सकारात्मक रचनात्मक काम चले तो उनके जो जो कॉज़ है जिसके लिए वो लड़ रहे हैं वो वो सफल नहीं होगा।
हम्म।
तो तब उन्होंने प्रयास किया कि हमारे काम को बंद करे। पहले तो पोस्टर खूब सारे लगाए द्वीप में कि ये लोग ऐसे एजेंट है भारत सरकार की। फिर एक दिन संजय जी एक गांव में गए थे मीटिंग के लिए, तो वहाँ ये लोग मिले। उन्होंने उनको कहा कि हमारे बॉस आए हैं बाहर से, आपसे मिलने चाहते हैं, जानने के लिए ये क्या काम है, क्या होता है ये स्वयंसेवी संस्था।
हम्म।
गए और वापस नहीं आए।
या तो फिर उसके बाद आ, क्या किया, मतलब आप फिर वापस आ गईं और लेकिन आपने वो मिशन नहीं छोड़ा जो संजय जी ने जिसका स्वाद एक बार चखा दिया था आपको, वो मिशन आपने ज़िंदगी भर छोड़ा नहीं।
हाँ। हाँ, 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 हाँ।
फिर क्या हुआ आगे?
अ, कुछ समय तो मैंने यहाँ दिल, मैं दिल्ली वापस आई आ गई थी, दिल्ली गुड़गांव एक्चुअली, और मेरे बच्चे थे छोटे, तो उनके लिए उनको कैसे समा, हाँ हाँ, ये मेरे मेरे पहले प्रयास था।
अच्छा, जी। जी। बड़ा करें, हाँ। जी।
एंड uh, तब मैं एक और संस्था में काम किया उसके बाद द हंगर प्रोजेक्ट करके एक, जो कि यहाँ पे हमारे देश में जितने भी महिलाएं जो पंच सरपंच बने हैं उनको कैसे सशक्त बनाए ताकि वो अपने गांव में अच्छी तरह से विकास कर पाए।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो वहाँ पे मैंने चार साल काम किया। बहुत ही अच्छा अनुभव रहा, क्योंकि हालांकि बहुत सारे महिलाएं आरक्षण की वजह से आई थी और बहुत सारे ऐसे महिलाएं थी, अभी भी है पंच सरपंच जो पढ़ी लिखी नहीं है, बट बहुत हिम्मत रख के और कर रहे हैं काम।
हम्म। नहीं है।
तो वहाँ तीन चार साल मैंने काम किया।
हम्म।
फिर मुझे लगा कि नहीं, मुझे कुछ और करना है जो कि थोड़ा अलग है।
हम्म।
ये है अराउंड द ईयर 2000 और तब मुझे एक फेलोशिप मिले, फुलब्राइट फेलोशिप अमेरिका में पढ़ने के लिए।
ओके।
वहाँ पे गई और वहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन में मास्टर्स किया।
हम्म।
और उसी के दौरान एक पेपर था जो हमें लिखना था for organisations for the twenty first century, क्योंकि ये सन 2001 रहा तब।
हम्म।
तो तब मुझे लगा कि not pure not for profit, not even pure business जो कि केवल प्रॉफिट के लिए हो, बट एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन चाहिए which can take the best, दोनों के जो अच्छाई है इसको uh, ऐसे संस्थाएं चाहिए अभी 21वीं शताब्दी में।
हम्म। या या हम्म।
तो तब आ, मुझे ये रंग सूत्रा की बात तब मेरे ध्यान में आई, मैंने पेपर लिखा।
जी। ओके, और तो Rangsutra जो है वो एक सामाजिक उद्यम होने के साथ साथ एक कंपनी भी है, मतलब एक बिजनेस मॉडल आपने खड़ा किया और 2006 के करीब आपने Rangsutra बना दिया।
एब्सोल्युटली। हम्म हम्म हम्म।
अ, तो ये बताइए कि Rangsutra में ख़ास तौर से जो बुनकर हैं, शिल्पकार हैं, हुनरमंद लोग हैं और ख़ास तौर से ग्रामीण महिलाएं हैं, उनको आपने इसमें स्टेक होल्डर बनाया है जो कि इसके शेयर होल्डर्स हैं।
हम्म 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 हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
तो ये जो बिजनेस मॉडल है ये आपने कैसे खड़ा किया और मतलब इसके लिए क्या कुछ उस वक्त आपको करना पड़ा?
एक्चुअली मेरे लिए एक प्रेरणा हमेशा अमूल मॉडल रहा, जो कि कोऑपरेटिव मॉडल है और जिसमें एक तरह से लोगों की भागीदारी से अमूल चलता है, जो दूध उत्पादक का।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
तो उसी से लेके मुझे प्रेरणा मिली और यहाँ जब हमने कंपनी शुरू किया, एक्चुअली हम बैंक गए पहले पैसे लेने के, लोन मांगने के लिए, लेकिन तब हमारे पास तीन साल के बैलेंस शीट नहीं थे।
अच्छा। आ, या। हम्म।
मैं एक सामाजिक कार्यकर्ता थी, तो उनको लगा कि ये कैसे बिजनेस चलाएगी, कैसे वापस करेगी पैसे, तो नहीं मिला।
हम्म। ये कहाँ बिजनेस चला लेंगे, कैसे बिजनेस चलाएंगे?
तो तब हमने सोचा कि क्यों ना जो पहले राजस्थान में जहाँ पहले मैं काम करती थी, आसाम के भी काफ़ी सारे लोगों से बात किया और अ, उस वक़्त फिर ये 2006 की बात ही है, हज़ार लोगों ने, जिसमें से अस्सी प्रतिशत महिलाएं थी, हज़ार लोगों ने हज़ार रुपया दिया, वो दस लाख हुआ और उससे हमने कंपनी शुरू किया।
अच्छा। हम्म। हम्म। जी, तो Rangsutra की शुरुआत हो गई जिसमें 80% ग्रामीण महिलाएं हैं, वो महिलाएं जो हुनर जानती हैं, वो महिलाएं जो भारत के हैंडीक्राफ्ट की संवाहक हैं, उसे आगे बढ़ाने वाली हैं, जिनको अपने साथ जोड़ा Sumita Ghosh ने। ये कार्यक्रम अभी जारी रहेगा, लेकिन वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का, तुरंत हाजिर होते हैं, आप देखते रहिए Tejasvini.
Now the national news channel of India, live on your mobile phone. Get the news on the go. Watch top videos, get the latest news and continuous news on your mobile phone. Download DD News app now. Visit the Android Play Store, search for DD News, download the app to your phone. Get the power of information at your fingertips. DD News. Only news, complete news.
Tejasvini में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम Sumita Ghosh से बात कर रहे हैं, हमारी आज की Tejasvini, जो जिन्होंने एक Social Enterprise खड़ा किया Rangsutra, और आज 80% महिलाएं जो हैं उसमें शामिल हैं। तो फिर ये Rangsutra की जब शुरुआत हुई उस वक्त जैसे आपने कहा बैंक गई, थोड़ी परेशानी हुई, लेकिन ये बताइए कि आपका जो, जो, जो कर्मस्थली है आपकी वो कहाँ कहाँ फैली हुई है और उस, उसको आपस में जोड़ने का काम भी एक बहुत बड़ा काम है, तो वो किस प्रकार से आप करते हैं?
तो शुरुआत में तो पश्चिमी राजस्थान जहाँ मैंने 10 साल काम किया था, वहाँ पे ही, वहाँ से ही जो दस्तकार लोग हैं, बुनकर हैं, वो जुड़े थे महिलाएं।
हम्म। हम्म।
और फिर उसके बाद हम जैसे कुछ 4-5 साल वहाँ अच्छा काम किया।
हम्म।
वहाँ पे शुरू में काफ़ी ट्रेनिंग देनी पड़ी, क्योंकि महिलाओं के पास और जो बुनकर है उनके पास कला तो है, लेकिन आज की जो आधुनिक बाज़ार है उस उसमें चाह क्या, उसमें डिमांड क्या है, चाहत क्या है, उनको मालूम नहीं है, क्योंकि वो गांव में रह रहे हैं।
हम्म। हाँ। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो ये हम हमारे टीम में डिज़ाइनर्स हैं, तो हम वहाँ जाके उनके साथ नए डिज़ाइंस बनाए गांव में ही।
हम्म।
और फिर हमने ये देखा कि इसके लिए मार्केट लिंकेज तो बहुत ज़रूरी है, तो हमने फैब इंडिया से संपर्क किया और फैब इंडिया ने बहुत मदद किया शुरू में ही, और हम वहाँ बेचे।
हम्म। हम्म। ओके।
इस तरह से काफ़ी बढ़ गए हैं।
तो जब आप बात कर रही थी, लोगों को अपने साथ जोड़ रही थी, तो उनके दिल में कोई शक शुबा ज़रूर हुआ आप आपके इस बिजनेस मॉडल को लेके, या उन्होंने सहर्ष अपनी स्वीकृति दे दी कि हाँ चलो ठीक है, हम आपके साथ जुड़ते हैं?
एक्चुअली सरप्राइजिंग बात ये है कि मुझे लगा कि कैसे मैं कैसे मांगू लोगों से कि हज़ार रुपया इसमें रखो, क्योंकि मैं खुद मैं कभी इन्वेस्ट नहीं की थी कहीं कोई भी कंपनी में या कोई भी एंटरप्राइज में।
हाँ, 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 बिल्कुल, हाँ, हम्म,
आ, लेकिन मालूम नहीं ग्रामीण महिलाओं में ये था कि हाँ क्यों नहीं, देखते हैं, एक विश्वास रहा कि हमारे हमारा जो हुनर है, स्किल है, इसमें कुछ है।
अच्छा, हम्म,
और तब मैंने भी लोन लेके और 10 लाख मैंने भी ऐसे कंपनी में इन्वेस्ट किया, साथ में और भी लोगों ने किया।
हम्म, हम्म,
और शुरू में प्रॉब्लम ये रहा कि ऑर्डर्स की प्रॉब्लम नहीं थे शुरू से ही, क्योंकि स्किल्स इतने अच्छे हैं, हमारे डिज़ाइन टीम भी बहुत बढ़िया है, तो हमने अच्छे प्रोडक्ट्स बने जो बिकते हैं अच्छी तरह से अभी भी बाज़ार में, कभी भी वो प्रॉब्लम है।
अच्छा, अच्छा, हम्म, हम्म, हम्म,
प्रॉब्लम रहते हैं कि समय पर कैसे काम करें, डिलीवरी टाइम पे, क्योंकि अगर अगर एक रेंज दिवाली के लिए स्टोर्स में पहुंचना है, शहर में पहुंचना है, तो वो एक साल पहले से काम शुरू करना है, और वो एक अर्जेंसी कि टाइम बाउंड ये पहुंचना है, तो वो गांव में जाके कहीं वो प्रॉब्लम हो जाते हैं।
हाँ, डिलीवरी टाइम पे कैसे हो, टाइम पे डिलीवरी। हम्म, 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 हाँ, या,
एक वो सेकंड था कि आ, सारे महिलाएं होम बेस्ड थी, तो एक बार वो घर जो काम है घर में ले जाते तो वहाँ गंदा भी हो जाता, वहाँ बहुत टाइम लगाते।
हम्म, हम्म,
तो हमने धीरे धीरे करके महिलाओं को सेंटर्स में लाए।
अच्छा,
पहले तो विरोध कर रहे थे, नहीं आ पाएंगे, बच्चे कैसे छोड़ेंगे, गाय दूध नहीं देगी अगर हम आते हैं तो, बट धीरे धीरे वो आने लगे और उससे बहुत फ़र्क पड़ा।
हम्म, <laughs> हम्म, हम्म,
एक तो एक समुदाय मिली वहाँ पे, 10, 15, 20 महिलाएं, कई जगह तो 40-50 भी एक साथ बैठ के काम कर रहे हैं गाँव में, और एक दूसरे से सीख सकते हैं।
हम्म, हम्म।
कोई प्रॉब्लम हो रहा है, किसी को समझ में नहीं आ रहा है तो दूसरे से पूछ सकते हैं, तो उनके प्रोडक्टिविटी भी बढ़ गए हैं।
पूछ सकते हैं। हम्म। अच्छा, ये बताइए कि जब ऐसे महिलाएं जुड़ी तो जो घर में पुरुष थे उनका क्या कहना था और किस तरह के रिएक्शंस उनको मिल रहे थे?
शुरू शुरू में वो तो उनको पसंद नहीं आया, खासकर अगर हम उनको शहर में बुलाते कोई ट्रेनिंग वर्कशॉप के लिए।
हाँ।
दिल्ली में भी लाए कई बार बाज़ार में दिखाने के लिए कि आपके प्रोडक्ट्स कहाँ बिक रहे हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो तब कुछ आदमी थे जिनको पसंद नहीं आया, बट अभी सबको मालूम चला कि नहीं, ये गांव के लिए, अपने लिए, अपने घर के लिए और अपने गांव के लिए अच्छा काम कर रहे हैं, तो अभी सब सपोर्ट करते हैं, बहुत सपोर्ट करते हैं।
सपोर्ट करते हैं। अच्छा, फिर ये बताइए कि जो ये महिलाएं आपसे जुड़ी उनकी ज़िंदगी में किस तरह के बदलाव आपको देखने को मिले, ख़ास तौर से उनके घर में किस तरह के बदलाव देखने को, मतलब एक महिला जब सशक्त होती है तो कहते हैं पूरा परिवार उसके साथ सशक्त होता है, तो किस तरह के एक्सपीरियंसेस और किस तरह की चीज़ें आपको वहाँ देखने को मिली?
हम्म, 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 हम्म। बहुत ही, बहुत ही इंस्पायरिंग।
इंस्पायरिंग रही होंगी। हम्म।
जैसे हमने उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर और ज्ञानपुर में करीब पाँच साल पहले काम शुरू किया और लगातार काम करते हम अभी इन महिलाओं को अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार टू आइकिया तक हमने जोड़ा है।
अच्छा। हम्म।
तो कुछ दिन पहले मैं वहाँ गई थी और महिलाओं से मिली और यही बात चल रही थी कि चलो काम तो चाहिए और रोज़गार चाहिए और आमदनी चाहिए और ये एक बहुत बड़ा एक असर रहा है, बट इसके अलावा और क्या है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने कहा कि, और ये बहुत सारे महिलाओं ने कहा कि चलो पैसे कमाते हैं ये तो बहुत इम्पोर्टेंट है, बट उससे ज़्यादा हमारे जो आत्मविश्वास बढ़े हैं, हम घर से बाहर निकल के यहाँ आते हैं, एक पहचान बन गए गांव में कि ये जाती है कहीं और।
हम्म। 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 हम्म।
पहले तो लोग मजाक करते थे, पता नहीं ये कहाँ जा रही है, अब लोगों को मालूम है कि इस तरह से अच्छा काम कर रहे हैं।
हम्म।
फिर वो कहते हैं कि एक तो खुद के आत्मविश्वास बढ़े हैं, उस पैसे से अपने बच्चों को, खासकर लड़कियों को वो स्कूल भेजते हैं, पढ़ाते हैं, किताबें लाते हैं उनके लिए कि हम हम तो छूट गए लेकिन कम से कम हमारे बच्चे तो पढ़े।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो ये सब फिर कुछ तो अपने लिए कि मैं पैसे जमा करके साइकिल खरीदूंगी, स्कूटी खरीदूंगी।
अच्छा।
<laughs> फिर एक महिला, ये ये कहानी मुझे अभी तक याद आते हैं, राजस्थान की है।
<laughs>
मैं गई थी उसके झोपड़ी में, ज़्यादा बड़ा घर नहीं वहाँ तो, हाँ, और वो अपने दीवार में काफ़ी फ़ोटोज़ थे, कुछ तो भगवान के रखते हैं अपने परिवार के, और एक रंगसूत्रा शेयर सर्टिफिकेट था।
हम्म। अच्छा। हाँ, जाहिर है। हम्म। अच्छा।
तो मैंने सोचा कि शायद ये इसको समझ में नहीं आई ये क्या है, उसको लगा कि ये एक ट्रेनिंग सर्टिफिकेट है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने उसको पूछा कि आपको मालूम है ये क्या है?
हम्म।
हाँ दीदी मुझे मालूम है, ये मेरे शेयर सर्टिफिकेट, शेयर है मेरे।
अच्छा।
तो मैंने कहा इसको आप दीवार में क्यों रखे हो?
हम्म।
उसने जो कहा, उसने कहा कि दीदी मेरा हमारा जिस घर में मैं रह रही हूँ, जो खेत में हम काम करते हैं, ये सब मेरे पति के नाम पे है।
ओह!
ये पहला एक चीज़ है जो मेरा नाम लिखा हुआ है, तो इसीलिए मैंने वहाँ पे दीवार पे <laughs> लगा दिया।
हम्म। क्या बात! दीवार पर लगाया। या
तो वो ओनरशिप वाली बात कि एक, एक वो कि ये आत्मीयता, एक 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 वो फीलिंग कि ये मेरा है, हमारा है, और वो responsibility आते हैं, राइट भी आते हैं।
मेरा है। हाँ। हम्म। हम्म।
राइट आते हैं इस तरह से कि कभी-कभी मुझे फ़ोन मिलता है, फ़ोन आता है मेरे पास कि हम तो शेयर होल्डर बने, हमारे गांव में काम नहीं है, ऑर्डर लाओ।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो वो एक तरह से एक हक बन गया उनका, बट responsibility ये है कि वो समय पे और अच्छी तरह से क्वालिटी काम करे।
हक बन गया। जी। तो सुमिता, अभी कितना, कितनी महिलाएं आपके साथ, मतलब कितने लोग आपके साथ दस्तकार जुड़े हुए हैं और लगभग कितने का टर्नओवर आपका आ जाता है?
हम्म। हम्म। तो करीबन ढाई हज़ार लोग हैं, जिसमें से अस्सी प्रतिशत महिलाएं हैं, और ये पश्चिमी राजस्थान में, फिर ईस्टर्न यूपी और मणिपुर के हैं।
अच्छा। महिलाएं। हम्म।
टर्नओवर हमारा दस करोड़ रहा पिछले साल, तो अच्छी तरह से अब लगातार इन लोगों को रोज़गार मिलते हैं और हमारा कंपनी भी प्रॉफिटेबल है।
जी।
और मुझे ये सीख मिला है कि it is possible कि आप सही दाम दो लोगों को जो मेहनत कर रहे हैं, आपका भी जितना खर्चा होता है उसमें ऑब्वियसली आएगा, बाज़ार में बिकेगा, मतलब there is enough in this world for everyone's need, जो गांधी जी ने कहा था।
जी। और अब तो आप मतलब आप, आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो विदेश भी जा रहे हैं, जैसे कि आपने बताया।
जी।
ये बताइए सुमिता जी, अब आगे क्या आपका इरादा है और कितना ऊपर तक इसको ले जाने का मन करता है आपका?
इरादे तो बहुत है, खासकर क्योंकि हमारे पास अभी अलग-अलग गांव से, अलग-अलग राज्यों से लोग संपर्क करते हैं, खासकर जो छोटे जगह पे रहते हैं, जो ज़िले या ब्लॉक स्तर पे काम कर रहे हैं, कि हमें भी जोड़िए, हमें भी नए डिज़ाइन दीजिए, ऑर्डर ला के दीजिए।
हम्म। हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा responsibility है, बट हम सोचते हैं कि क्यों नहीं, कि क्योंकि हमारे देश में इतना आ, इतने रिच हेरिटेज है, क्राफ्ट हेरिटेज जो है, इतनी बढ़िया काम कर सकते हैं, जो धीरे धीरे ख़त्म हो सकता है अगर हम उसको आगे नहीं करें।
हम्म।
बट चैलेंज ये है कि लगातार बाज़ार में भी सफल होना चाहिए, डिमांड होना चाहिए, जो कि है।
हम्म।
गुड थिंग is हमारे इंडिया में ही है ये डिमांड, और ख़ासकर महिलाएं, भारतीय महिलाएं अभी भी अपने ट्रेडिशनल, चाहे साड़ी हो चाहे सलवार सूट हो, उनको पसंद है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि there is scope.
जी। पर सुमिता जी, इसमें एक शायद एक सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि बाज़ार में ऐसी चीज़ें उपलब्ध हों और उपलब्ध होने के साथ कॉस्ट इफेक्टिव भी हों और वो मिलें, और जो हमारा जो कारीगर है या जो दस्तकार है जो वो वो कहीं ख़त्म ना हो, ये ये एक बहुत बड़ी बात है शायद।
हम्म, हम्म। हम्म। हाँ, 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 यस। तो इसके लिए एक तो हमने ये खासकर ये सोचा है कि क्योंकि हमारे देश में शायद 50% लोग हैं जो 35 साल के नीचे हैं, तो इन यंग जनरेशन को हमारे जो सामुदायिक कंपनी का हो, कम्युनिटी ओन्ड कंपनी का, उसमें कैसे उन उनको एज कस्टमर्स कैसे हम लाए, तो ये प्रयास है नेक्स्ट कि हम कैसे यंग जनरेशन को इस इस हमारे जो ट्रेडिशनल स्किल्स है, ट्रेडिशनल हेरिटेज है, वो कैसे उसको अप्रिशिएट करें।
हम्म। हम्म। जी, और हमें उम्मीद है कि आप जिस मिशन पे निकली हैं वो ज़रूर सफल आप होंगी, सफल आप हैं और और ज़्यादा आप बुलंदियों को छुएंगी। बहुत बहुत शुक्रिया Sumita Ghosh, हमसे बात करने के लिए धन्यवाद आपका।
शुक्रिया।
तो ये थी Sumita Ghosh हमारी आज की Tejasvini. अगले हफ्ते एक नई Tejasvini के साथ हम आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।